नमशकार आदाब हेलो मेरी प्यारे मित्रो तो जैसे कि मैं बता रही हूं कि हमें गुमने चलना है imports बताईे सबसे जरूरी क्या चीज है बताईे सबसे जरूरी चीज है पैकिंग ओफो ये तो बड़ा ही जानलेवा होता है क्या पैक करो या नहीं करो अच्छा यह हमें पता तो होता है क्या पैक करो क्या नहीं करो पर सब कुछ एक साथ पैक करना बहुत ही ज़्यादा होता है वो भी कम वेट हो, ज़्यादा से ज़्यादा समान हो और हमारे सब मन का समान हो तो उसको हम कैसे पैक करें तो वो मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि आप अपना सारा समान कैसे पैक करिए कम से कम स्पेस में और जादा से जादा चीजों के साथ तो चलो पैकिंग करते हैं और फिर घूमने चलते हैं तो चलो देखो वीडियो जैसा कि मैंने आपको बताया आज मैं आपको पैकिंग के कुछ ट्रिक्स और टिप्स बताऊंगी कि आप मैं सेवन डेज की पैकिंग कंसीडर करके बता रही हूं मतब सेवन डेज जो हम केविन बैगेज में जादा तर जो सूटकेस यूज करते हैं उस साइस के सूटकेस में आप कैसे एफिशेंटली अपना समान पैक करिए तो मैं साथ से आड्रेसेज लूँगी बाकी एसेसरीज लूँगी कुछ एलेक्ट्रोनिक्स आइटम्स लूँगी जरूरी चीजे लूँगी जो हर टाइप की ट्रैवलिंग में यूज होती है तो सबसे पहले तो कपड़े फोल्ड करने का तरीका बताऊंगी कि आप रोल करके फोल्ड करिए इससे कपड़े की वो जो फोल्ड होती है वो खराब कपड़ा खराब नहीं होता अगर आप उने रोल करके रखते हो तो आप सबसे पहले तो सारे कपड़े अपने वाडरोब से निकाल के रख लीजिए जो जो आपको ले जानी है जनली आप ऐसा करिए एक डार कलर का ब्लैक कलर का क्लोटिंग जरूर रखिए अपने साथ घूमने में क्योंकि वो आप रिपीट भी कर सकते हैं अगर आप चाहें और आप अपना सूटकेस खोल के सारे कपड़े पहले रोल मोड में मतलब जैसे आप रोल करते हैं वैसे फोल्ड करके आप उनको साइड में रख लीजिए फिर हम उस सारे कपड़ों को एक साथ अरेंज करेंगे बहुत सारी स्पेस मिले आपको बाकी समान रखने के लिए और जब आप ओपन करें तो फिर आपको कपड़े जादा सर्च नहीं करने पड़ें मैं कलुके पर इन आप कई रख लेकर आए उसके छड लेकर आइगो मैं ने साथ प्रकार के कपड़ों को इस फोल्ड कि करके रख लिया आप अब है यह यह आपको बता दूंक प्पड़य गया है उनको आप वील के पास रखी है जहां वील्स होते हैं क्योंकि जब हम खड़ा करते हैं सूटकेस तो वील्स के पास हमेशा आपको हैवी समान रखना चाहिए जैसे कि अगर आप बुक्स ले जा रहे हैं तो आप उस तरफ रखेंगे तो और नीचे की साइड लाइट रखेंगे तो सारे वेट उस तरफ बाहने में बहुती चाहिएगा जैसकि मैं रखती जा रही हूं एक आप जारी जीन्स जरूर रख cricket क्योंकि वो मौसं में कैसी कामा जाती है एक ब्लैड कलर का खौद जरूर रख क्योंकि ब्लैक कलर का कर सकते हैं जल्दी से और कपड़ों का फोल्स भी नहीं पड़ेंगे कपड़ों में कहते हैं जैसे वो आ जाते हैं फोल्स आ जाते हैं वो भी नहीं आएंगे क्योंकि इस तरीके से आपके कपड़े एक क्यों पर एक नी रेस्ट करें साइड बाई साइड रेस्ट करें तो नीचे है 5, 6, 7, 8, 8 जोड़ी कप्रे इस हमें आ गए हैं जो हमने केविन बैगेज वाले साइज का सूटकेस लिया है अभी मैं ये शॉट वाला सूटकेस दिखा रही हूं क्योंकि मैं 5-6 डेज का ट्रेप या समझ ली 7 ड्रेज का ट्रेप इसमें आप प्लाइन कर सकते हैं इसमें चाहें तो आप एक ड्रेस कम भी कर सकते हैं अगर आपको वहाँ शॉपिंग करना है या को समान खरीद के लाना है और आपके पास दूसरा सूटकेस नहीं है तो दीख आजर एडेप्टर चाहिए यूनिवर्सल जो हर जगे में जादा था यूनिवर्सल एडेप्टर रखती हूं हर जगे का अलग नहीं कि यूएस यूरोप कहीं भी काम आ जाए वैसा एडेप्टर मीडिल इस्ट इंडिया और जिसमें यूएस भी ट्राइब्स भी हो तो एक कि अडेप्टर से मेरा सब कंट्री का हो जाता है मुझे अलग अलग फी चूज नहीं करना पड़ता इस तरीके से मैं एडेप्टर रखूंगी और उसके साथ मैं रखूंगी अप जो बैल्ट्स पगेरा है वो आपकी टैंगल ना हो तो आप चेन में रखिए एक आपका जो फोटोज ग्राप्स रखिए कभी जरूरत पढ़ जाती है तो इसलिए हमेशा दो तीन फोटोग्राप्स विजिटिक कार्ड हमेशा ही रखिए उन्हें कभी निकालिये भी मत जब आपको अनपैक करना हो तो इससे क्या होता है वो आपके पास हमेशा ही रहेंगे इस क्योंकि लॉक की अभी भी जरूरत पढ़ जाती है चाहें आजकल आटोमेटिक लॉक्स हैं तब भी क्योंकि कई बार लॉक्स खराब हो जाते हैं आपको दूसरा समान आपने कुछ खरीदा है उसमें अगर लॉक की जो हो तो अम मैंने देखी नाइड्रेस वगेरा भी पैक तो उसके लिए आप एक एक्स्टा पेर भी रख लीजिए ब्लैक ड्रेस मैंने काया आप जरूर रखिए क्योंकि उससे क्या होगा कि आप रिपीट कर सकते हैं तो कुछ चीजे जैसे कि मैंने आपको बताया था इलेक्ट्रोलिक्स में उसमें बैटरी बैंक रखिए बैटर अब ही मैं इसको चैक-इन और हैंड बैगेज इस सूटकेस को दोनों ही बना रही हूं तो उस हेसाब से दिखा रही हूं इसे चाहें तो आप चैक-इन में भी दे सते हैं पर बैटरी बैंक आपको निकालना होगा अब मैं आपको ऐसे सरीज का बताऊंगी कि आप ऐसे सरीज भी चब पैक करते हैं तो आप किस तरीक से अब आप एक स्वेटर एक पतला सा स्वेटर आप जरूर रखिए क्योंकि उससे क्यों होता है कि अगर मौसम थोड़ा भी चेंज हो चाहें आप गर्मियों के दिन में तो एक आपके पास वो रहनाजी आजकल एसी में कभी-कभी एसी बहुत स्ट्रॉंग होता है और आपको हल्की सी ठंड लगती है तो एक पतला सा स्वेटर भी रखिए तो वो भी आप रोल करके या एकदम उपर ही रख सकते हैं कि इसली आप उसको निगाल सकते हैं अब जै इसली निकाल सकते हैं कभी भी वैसे आप इसको पर्स में भी रख सकते हैं पर्स में एक एक्स्टा भी रख सकते हैं और या सूटकेस में भी रख सकते हैं यह आपके उपर डिपेंड करता है इसको आपको कहा रखना है मैं इसे जनरली सूटकेस में करती हूँ वैसे तो मैं एक box मिले जाते हैं तो वो box का weight आता है उस box को संभालते रहो उस jewelry box को तो मैं आपको बहुत easy तरीका बतारे हूँ जैसे आप एक cotton का handkerchief लीजिए जो पुराना रुमाल होता है वो लीजिए उसके अनदर आप अपने ear rings को है न जैसे hole बनाके वो जैसे सुई की तरह ही होते हैं यहर रिंग के जो होते हैं उसको घुसा के उसके अंदर प्लग कर दीजिए तो दो यहर रिंग साथ में तो पेरिंग भी बना रहेगा और आपके रूमाल में देखे जैसे मैं लगा रही हूँ यह earrings मैंने लिए और लगा दिए तो इससे क्यों होगा आप मैं एक ही जगे रहागा और रुमाल बहुत लाइट वेट होता है बाद में आप यूज भी कर सकते हैं और आप सूटकेस में ढूंगते नहीं रहेंगे और अगर आप जोईलरी बॉक्स ले जाएंगे तो वो एक अलग से बहुत स्पेस लेता है और वेट भी हो जाता है उसका चाहें वो फिर कितना भी लाइट वेट हो उसको एक अलग से संभलना पड़ता है अब आप सारे earrings अपने अरेंज कर लीजिए इसके ओपर जियनले आप कुछ एरिंग्स ऐसे रखिए जो सब ड्रेसे पे चल जाएं जैसे कि गोल्डन है, वाइट है या ब्लैक है और कुछ एरिंग्स आप ऐसे रखिए जो दो-तिन कलर की स्कीम्स जो आप ले गए हैं ड्रेस स्कीम्स उनके साथ चल जाएं तो उससे क्या होता है कि आपको बहुत ज्यादा क्यारी नहीं करना पड़ता है जैसे चार से पांच एरिंग्स आप ले जाने हैं तो आप कलर स्कीम अपनी ड्रेस का देखता हुए जो तींचा ड्रेस पे चल जाएं जैसे कि ब्लु ब्लैक आपका रैड और पिंक पी चलेगा तो उस एसाब से आप यहरिंग्स अपने स्लेट करे अभी देख्या यह जो पहले होक वाले ही यह इर निंग्स थे वह मैंने लगा दी है इविंग जो पीछे से स्टॉपर वाले होती हैं वह भी मैंने रुमाल के पीफे लगा दी है क्योंकि यह बहुत सॉफ्ट रोमाल बह इसको fold करके बाद में रखेंगे तो आपको अपने earrings का set दिख जाएगा जो भी आपको use करना है तो आपको ढूंडना नहीं पड़ेगा एक तो यह entangled नहीं होंगे एक पेर गूम गिया एक पेर नहीं मिला अब आप क्या पहन रहे हो end time पे ऐसा नहीं होगा आपको एक साथ जरूनी नहीं तो बहुत सारे भी लगा सकते हैं क्योंकि रुमाल में काफी सारे आ सकते हैं तो जो आरे हैं वो जल्दी से लगा लीजिए बाकी इसी तरीके से मैं आपको और भी असेसरी का आरेंजमेंट बताऊंगे और जो आप यह कपड़ा फोल्ड करके अपने सूटके जिसमें कहीं भी गुषा सकते हैं तो आप तेखी रहा हूंगे यह देखे मैंने अब यह फोर्थ पियर लगाने लगे और मैं सब डिफरेंट डिफरेंट टाइप पे लगा कर आपको इसलिए बड़े चोटे कि देखिए सब टाइप की यहरिंग इसमें लगा सकते हैं इसल क्योंकि सब आपके एक ही जगे हो जाएंगे तो इस तरीके से देखिया आप मैं यह हाइप लैप्स में इसलिए नहीं दिखा रही हूं बरना आप समझ नहीं पाएंगे मैं कैसे लगा रहे हूं इसलिए मैं इसको थोड़ा लंबा कर लगा एंग वीडियो त्वी बन रहा ह अब आप देख सकते है, मैं बहूत सलोली सलोली बिल्कुली नॉर्मल स्पीड में जैसे मैं लगा रही हूं उसी स्पीड में च्शूट किया है। जिससे आप समझ यह कैसे लगाता है। देके मैंने इसे अंदर पोप किया होल, वो अपने आपी होल हो जाएगा, तो अपने आपी ये लग जाएगा, तो इससे क्या है, आपकी ऐसेसरी बहुत ही स्मॉल जगया जाएगी, without any weight, इससे अच्छे से अंदर से फिक्स करके लगाईए, वो निकल गया था, मैंने ठीक से नहीं किया था इसलिए पीछे से एक बार कि इसको अच्छे से लगा दीजिए अभी देखिए लग गया अभी देखिए मैं दूसरा वाला भी एक और लगा के आपको दिखा रही हूं है वी वाला जिससे कि आप समझ जाएं कपड़ों पर किस तरीके से इसलिए लगाया जाता है पीछे स्टॉपर से इसके आप स्टॉपर निकाल के स्टॉपर पीछे से लगाईए बीच में इसके होल जैसे हम कान में पहनते हैं सेम हिसाब से आपको इसको कपड़े को पहनाना है एक तरीके से आप ये समझ लीजिए कपड़ा या कोई भी आप नेट का कपड़ा या बहुत सॉफ्ट मलमल या कॉटन का रूमाल, कॉटन का रूमाल ऐसा है कि आप बाद में भी यूज़ कर सकते हैं तो ये देखी, ये मैंने पूरा ऐसेसरीज का अभी मैं किट सेट कर रही हूँ उसमें मेरा इयर्रिंग्स का पहले है तो वो मैंने लगा दिया है अब ये देखी, ये सारे हो गए तो ये पीछे से, इस तरही से स्टॉपर लगा देंगे, तो वो सेफ है अब मैं इसको क्या करूँगी, फोल्ड कर दूँगी दीरे से, तो ऐसे फोल्ड करूँगी कि बीच में क्लॉथ हाए तो ये देखी, ये फोल्ड हो रहा है क्लॉथ हागया वो नियर्रिंग्स के उपर अब ये ऐसे फोल्ड कर देंगे अब ये देखींगी, बीच में कहा नहीं है तो वहीं से fold कर देंगे earrings के उपर नी तो ये देखे अब ये फोल्ड हो गया अब ये रुमाल की तरह हो गया ये आप किसी भी cover में रखके या आप अपनी वो जो suitcase की chain है उसमें रख सकते हैं तो इस तरीके से अब मैं दूसरे कपड़े में हार याने की neckless सेट करूँगी तो neckless भी बहुत जादा entangled हो जाती हैं मिल जाती हैं ये कई बार इधर उदर निकल जाती हैं जैसे कि अगर आप पर्स एक छोटे पाउच में ले जाएं तो वो भी निकल जाती हैं मैंने देखा या मिक्स हो जाती हैं आपस में फिर उनको आप बस clear ही करते रहो और निकालते टाइम ऐसा हो जाता है कि आप पहनी नहीं पाते हैं क्योंकि वो फिर साफ करते हैं अब आप ये सारे अपनी जैसे की चार neckless मैंने सिलेक्ट करी हैं ले जाने के लिए आप अलग अलग टाइप की हैं को दिखाने के लिए कि कैसे अलग अलग टाइप के लिए जा सकते हैं चारो को मैं ऐसे रग दूंगी हैंकरचिफ पे तो आप इसको या तो चाहें फोल्ड कर सकते हैं या फिर चाहें आप एक safety pin की मदद से सबके ऊपर एक टक कर दीजिए safety pin necklace को rumal में तो उससे क्योंगा सब एक जगे रहेंगे तो मैं ज़्यादा safety pin नहीं carry कर रहे थी तो मैंने एक safety pin से इसे टक कर दिया है अब ये एक necklace इधर रहेगा जो heavy बाला है ये देखिए अब मैंने safety pin से टक कर दिया तो वो एक ही जगे रहेगा rumal में ये भी मैं rumal में as I fold कर लूँगी जैसे कि मैं rumal carry कर रहे हूँ अब ये दूसरा necklace का जो वो है end है वो मैं उसमें टक कर दूँगी मैं ये slow video में बार-बार आपको इसलिए बता रहे हूँ कि जिससे आप देख सकें ये कैसे कर सकते हैं तो ये जो पुराना rumal है उसमें उसको आप लेकर आप उसमें ये सब कर सकते हैं ये आपके as a rumal की तरह आप इसे carry कर सकते हैं और ये इस तरह के से carry कर सकते हैं कि sorting out बहुत easy रहेगा ये technique से आप एना आपको एक jewelry box अलग से carry नहीं करना पड़ेगा जो आपका weight बढ़ाता है space वो करता है अब ये देखिए मैंने ऐसे कर दिया अब मैं क्या करूँगी इसको fold करना शूरू करूँगी तो इसको vertical folds दूँगी क्योंकि necklace मैंने verticals बिठाए है तो लंबा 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 फोल्ड करूँगी अब इस necklace को मैं इसको उपर रख दूँगी मैंने टक नहीं किया है और दिखिए फोल्ड कर दूँगी तो अब वो फोल्ड मेरा necklace अब मैं इसको fold कर दूँगी एक और जो last है बस अब इसको मैं पूरा fold करके overlap folding दे दूँगी तो जिससे क्या होगा क्यों necklace अंदर ही रहेंगे निकलेंगे नी और दोनों साइड से ऐसे fold हो नहीं सकता हाफ fold हो नहीं सकता क्योंकि necklace मोटे मोटे हैं बीच में दोनों साइड से fold करके इसे मैं या तो अपनी chain suitcase की chain में रख लूँगी या अपने accessories वाले bag में रख लूँगी अब यह जो मेरा accessories का bag है जिसमें मैं lipsticks या छोटा मोटा powder compact रखती हूँ तो वो देखिए इस type का मैंने रख रखा है बहुत ज़्यादा नहीं रखती hair bands वगेरा तो वो तीनचा lipsticks ही मैं करी करती हूँ वो ही as a eyeshadow का मा जाती है वो ही आपको as a blusher का मा जाती है नेल polish में जातर एक dark shade रखती हूँ जो मैं लगा के जाती हूँ वो light shade जाती हूँ जिससे कि मैं change अकर मेरे पास nail polish remover उस time नहीं है मैं spill हो गया तो अब यह देखें necklace वाला मैं इसमें रख दूंगी इसके ओपर यह necklace वाला नहीं ear rings वाला अंदर रखूंगी क्योंकि necklace वाला लंबा है और hair band रख पस मेरा यह accessories का bag 7 days का complete हो गया इसमें मैंने minimal basic accessories रखी है यह nail polish remover का जो आजकल पैट्स आती है वो रखी है डारेक्ट लिक्यूड नहीं रखा है क्योंकि वो spill हो सकता है तो आपका यह हो गया छोटी सी night cream या day cream रख लिए अब यह necklace का हो गया यह मेरा पूरा एसेसरी का bag जो मेरे suit case में जाएगा इसके उपर जो हार का necklace का है वो रख दिया है वो बाद में दोनों suit case में जाएगे अब मैं ले रही हूँ travel toiletries का set उसमें मैं छोटी छोटी bottles ही लूँगी क्योंकि जादा बड़ी bottles करी करने में वेट भी लगता है और hand baggage में कई बार allow भी निकते हैं देखें मैंने छोटी छोटी बाटल को fill up कर लिया है अपने soap से hand soap से shampoo से छोटी बाटल से इसको आप अपने cosmetics या उनसे fill up कर लीजिए फिर उपर से tape लगा दीजिए जिसे कि वो spill ना हो वैसे ये tighty होती है इनको ये fill करने के दिये होती है तो आप बहुत छोटे-छोटे रखिए पूरा-पूरा सेट लेकर मत जाए जनल ये हम 500 ml या 1 kg का खरीदते हैं शेंपू या बाडी बाडी सोप, बाडी लोशन तो वो इतना नहीं जाएए टूथपेश्ट पी बहुत स्मॉल वाले मिलते हैं लेकर जाएए, ट्रेवल खिट साती हैं वैसा ले आएगे तो आप अपनी असीक ऐसे सरी से छोटे से उसमें करके ले जाएए यूजर्ण थ्रो टाइब नहीं तो फिर अगर शेंपू के बहुत छोटे-छोटे बॉटल्स भी आती है, अगर आपको वैसा है तो ऐसे वाले खरीद लीजिए नहीं तो फिर अगर आपने बड़े बॉटल्स खरीद रखे हैं तो उससे आप एक छोटी बॉटल में रिफिल करके उसमें ले जाएए तो इससे क्या है आपके स्पेस भी बचती है और वेट भी नहीं आता है वनना फिस सूटकेस में आप अगर फाइवंड़ एमेल या टूहंड़ एमेल की बॉटल रखेंगे तो वह पूरा बहुत स्पेस ले ले लेती है उनके बॉटल्स भी बहुत हैवी होती है अब यह देखी रिंग्स का मैं बता रही हूँ जैसे कि जो हम रिंग्स पहनते हैं हातों में अब रिंग्स को भी अगर आप एंटेंगल यह एक डिब्बी में रखेंगे तो वह बहुत जादा वेट भी लेंगे और स्पेस भी लेंगे अब यह देखी यही मैंने हैंकरचिफ लिया है और इसके अंदर मैं सारी रिंग्स को जैसे हैंकरचिफ को रोल ओवर कर लीजे सारी रिंग्स को उसके अंदर पिरो दूँगी उनके अंदर भर दूँगी अब आप यह दे रिए सारी रिंग्स जा रही हैं उसके अंदर सार ये अब ये देखे ये rings का भी एक जगे हो गया अब मैं अपने rings, ear rings और necklaces सब मेरे एक रुमाल में एक रुमाल की तरह बंद हो गया without any weight और बहुत अच्छे से organize भी कल दिया तो मैं इसको अपने accessories के bag के अंदर ही ये रख लूँगी तो इसके अंदर देखी इतनी space है इतनी छोटे से bag में 4-5 lipsticks भी आ गयी एक छोटा सा compact और एक छोटा सा foundation stick भी आ गया छोटी सी cream भी आ गयी पाँच ear rings आ गये 5-6 rings आ गये क्योंकि मैंने उनको अच्छे से organize करके लगाया और देखना mix भी नहीं होंगे जब मैं निकालूँगी तो यह ऐसी के ऐसी निकलेंगी जैसा कि आप देख रहे हैं तो आप चाहें तो पहन सकते हैं यह देखिए मैं निकाल के दिखा रही है अब यह जैसी earrings वाला मैंने निकाला यह earrings वाला मैं ऐसे खोलूँगी जैसे कि रुमाल खोला जाता है यह देखिए ऐसे खोल लिया आपने बस अब इसमें से आप से लेट कर लिए यह कौन सा पहनना है दीरे-दीरे सब खोलते जाने हैं तो दोनों पेर भी बिगडे नहीं है और रुमाल की रुमाल में है और आपको ज्वैलरी बॉक्स करी करने की जोतनी है अलग से एक बस आपने पाउच में सब भर लिया चाहें तो आप इसे पर्स में भी रख सकते हैं चाहें तो आप इसे अपनी सूटकेस की चेन में भी रख सकते हैं हेंड और वेट थी तर्किष टॉविल अगर आपको नहीं ले जानी यह थो नहीं ले जाएए यह घ्र का सबसे लोग अपना क्या करें करें पर बोलं रहे हैं टर्किश टॉविल में बोल रही हुआ थार के थें और में और यह कंट आड, और मdarईब देखिए आपने इस तरीके से मैंने और इंच कर लिया अब इसमें बहुत टॉयलेटरी जाएंगी जो मैंने अभी फिल नहीं करी हैं मैं उन्हें फिल करती हूं जनल यह तीन-चार बॉटल्स छोटी-छोटी वैसे तो होटल्स में भी प्रोवाइडेड होता है यह सब तो यह उपर ही रखूंगी और क्योंकि यह इसे मैं हैंड वैगेज की तरह ही उज़ करूंगी और टर्किश टॉविल ले जानी है तो ले जा सकते हैं यह optionally मतलब टर्किश बोल रहे हैं यह सॉफ्ट इंडियन टॉविल जो आपने देखाऊगा मिलती हैं यह जो necklace वाला है वो मैं चेंड में रख रही हूं अपने ही suitcase की इसको fold करके अच्छे से कि जिससे वह निकले नहीं तो मैं कभी भी उसे access कर सकती हूं जब भी मेरा मन करे suitcase की chain में तो इस suitcase की chain में आप अपना ऐसा काफी जरूरी समान भी रख सकते हैं तो इस तरहीके से मैं ने chain में यह रग दिया प बस मेरा सूटकेस फाइनल पैकिंग स्टेजिस पर है अब मेर को एक उपर से जैकेट रखनी है क्योंकि अभी भी ठंड हो सकती है यह वाटरप्रूफ जैकेट में ज्यादा तर प्रिफर करती हूं क्योंकि waterproof jacket में क्या है कि अगर बारिश भी पढ़ जाए तो वो यूज आ जाती है इसलिए मैं waterproof jacket देखे ये में रखनी हूँ ठंड के दिनों में भी खामा जाती है और अगर बारिश ओर ये तो भी खामा जाती है पर ये optional है अगर आप बहुत गरम जगे जाने हैं तो आपको जरूरी नहीं है कि इसको आपको jacket को यूज करना ही पड़े पर मैं जनरल ही रखती हूँ ये देखे इस small lock भी मैंने suitcase के अंदर पहले ही बताया था chain में रखा है वो मैं हमेशा suitcase में ही रहने देती हूँ कभी unpack ही नहीं करती उसे कि कभी भी जरूरत पड़ सकती है आपको रास्ते में तो एक small chain ये देखे मैंने visiting card रख दी है suitcase अब बिल्कुल packing mode पे आगया है अब मैं chain लगा दूँगी ये देखने में आपको फूला फूला लग रहा है आप उसको optional है नहीं भी ले जा सकते हैं पर अगर आपको टॉबिल ले जाना है तो soft वाली ही ले जाएए उससे weight कम रहता है और easy to dry भी होती है जैसे कि अगर आपने use करी कहीं पर बीच पर या बीच में कार से उतर के आप ट्रैवल कर रहे हैं वाल बीच में आप नहा रहे हैं तो आपके पास टॉबिल है तो आप वो जल्दी से सूख जाती है अगर आप heavy टॉबिल ले जाएंगे एक तो वो heavy होती है और सूखने में भी बहुत टाइम लेती है अगर यह जो उपर की चेन है इसमें आप slippers रख सकते हैं मैं generally heavy heel वाले ही पहनती हूँ जिसे की ज़्यादा weight ना ले और suitcase में ज़्यादा वो नहीं हो जो सबसे बड़े आपका boots है या heels है वो और रख सकते हैं टाइम बिंग आप अपना passport इसमें रख सकते हैं पर वैसे passport मैं पर्स में रखती हूँ तो इस टाइब के कुछ pouches आप इसमें रख सकते हैं जरूरी बार बार दिखाना है बार बार बो करने हैं कुछ जरूरी papers या फिर आप अपने bathroom slippers इसमें रख सकते हैं अब यह जो पिलो है ट्रैवल पिलो है तो मैं इसके handle में suitcase के handle में लगा दूँगी अलग से अंदर से पैक नहीं करूँगी क्योंकि वो allowed होता है उपर से लगाना तो that is not counted as weight तो यह suitcase के उपर लग जाएगा यह अब मैं आपको यह वैसे चाहें hand bag वे तो एक purse भी ले जा सकते हैं उसमें जरूरी चीज़े आपको बताऊंगी कि पर्स में आप क्या क्या रखी क्योंकि आपने देखोगा मैंने इसमें camera नहीं रखा और भी एक दो जरूरी चीज़े नहीं रही पासपोर्ट में जरूरी पर्स में करती हूं यह उपर की चीन में जरूरी स्लिपर्स या बाथूम मतलब फुटवेर टाइप का रखती हूं पतला वाला मोटा वाला फुटवेर में जरूरी पहन कर चलती हूं चार्जर एंड यूनिवर्सल एडेप्टर एंड मोबाइल चार्जर एंड हैड़ फॉन्स इसके अंदर पूरी एसेसरीज है सब कुछ सारी कपड़ी है एक स्कार्फ है और एक स्वेचर है और टॉलेटरी सेट है तो इससे क्या होगा आपका साथ-एट दिंका समान हो गया तो आप देख सकते हैं इस तरीक से आपको सब टाइप के कपड़े दिख रहे हैं वो आपको रोल में ऐसा लग रहा होगा कि तहार बिगड़ जाएगी पर तहार नहीं बिगड़ती है इस पर फोल्ड नहीं आते है जब आप खोलेंगे क्योंकि इस पर डारेक्ट वेट नहीं डब जाता है तो ये देखे संग्लास इस में असे और परस में रख सकते हैं अभी मैं इस में रख लिया हैं कि पर्स में मैंने पासपोर्ट बगएरा ज़रूरी चीज़े रखे जो बार बार चैक करानी होती हैं यव ritual पहुंचने के बाद पासपोर्ट और घर की चाभी सूटकेस में लॉक कर देती हूँ लेकिन पर अभी चब मेरे को ट्रैवल बाई एर जाना है या बाई ट्रेन जाना है तो मैं सबसे पहले पासपोर्ट ये सब चीज़ों उपर रखोंगी क्योंकि वो कई बार-बार चेक करानी पड़ती है तो मैं बार-बार सूटकेस नहीं ख कर है तो या आपने नेकलेस रख दिया या आपने विजििंगकार सब्सक्राइब अपने लॉक रख दिया बैड्सलिक अपने चेन में कभी बी आप अपने घर की चावी जो आप लॉक करेंगे सूटकेस में मत रख लख हो जाता है या लॉक है इल । में आपका suitcase late मिलता है तो फिर उसमें आप अभी देखिए मैंने chain का खोला आपने देखा जब कि मैंने suitcase खड़ा कल गया था बिल्कुल वैसी की वैसी necklaces है बिल्कुल ने बिगड़े जब कि मैंने suitcase खड़ा करके उसमें traveling pillow लगाया था तो इस तरीके से आपके necklaces बिल्कुल as it is रहेंगे जब आप खोलेंगे ना वोट entangled होंगे चारो के चार एक जगे मिलेंगे आप चाहें इंदम खोल के उसमें पहन लीजिए as a fold type उसे रखिए as a rumal के fold की तरह तो इसे अच्छे से fold करके तो बाद में अगर आपको कभी urgently rumal की जग पड़े तो आप rumal भी इसको use कर सकते हैं तो इसका एक EF आइदा भी है jewelry box में क्या है वो wait हो जाता है फिर उसका कुछ use नहीं रहता कभी आपको जरूरी है कपड़ा चाहिए आपका rumal वो हो गया तो आप EF आइदा rumal भी उसकर सकते हैं तो यह आपका suit case हो गया अब यह मेरा passport का जो है यह उपर रखूँगी या अंदर रखूँगी बाद में वो मैं बाद के लिए बता रही हूँ जब मैं अपने hotel में समान lock करके जाती हूँ तब पर अभी मैं अपने उसके लिए यह देखे ट्रैवल पिलो हो गया जैकिट मैं कई बार है एरपोर्ट पे पहन भी लेती हूँ जिससे की वेट कम हो और मुझे ठंड भी न लगे अब यह मेरा समान जो है उसमें जाएगा पर्स में कैमरा इसलिए डेलिकेट होता है या मुझे फोटो खिष्णा है यह दिखे चार-पांच चीजे में अपने पर्स में रोखनाओंगी मेरा पर्स में यह मेरा बॉलेट है पैसो वाला यह मेरा जाबी है घर की यह पासपोर्ट है और यह सब तो इस पर्स में अब मैं अपना एक बड़ा सा पर्स ले रही हूँ हैंडबैक टाइप का पर्स टोटे टाइप का तो उसके अंदर एक ही रिखिया आजकल मास्क बहुत जरूरी है तो मास्क रख लिया मैंने एक्स्ट्रा एक तो मैं पहन के जाओंगी पासपोर्ट्स रख लिए जो भी फैमिली में ट्रैवल कर रहे हैं वो एक ही जगे रख लिए और यह मैंने अपना कैमरा रख लिया अपी तो मैं ऐसी रख कर दिखा रही हूँ पर आप अच्छे से कवर में करके रख लिए और यह ट्राइपोर्ड ऐसा है कि शाएद यह प पैकिंग हो गई तो देखिए सूटकेस पैक हो गया एक पर्स पैक हो गया यह मैं सिंगल लेडी के लिए बता रही हूँ जो छह से साथ दिन के लिए जा रही है अब आपको अगर लांजरी अंडर गार्मेंट्स पैक करने है तो आप एक ट्रेस कम करके उसके बदले वो पै आप पैक करेंगे तो आपका समान हैवी होगा कुछ जरूरी की दवाई जो होती है जो डेली उसकी या फिर बुखार की वो आप अपने सूटकेस की चेन में रख सकते हैं जैसे कि पैरसिटमोल बुखार की दवाई सर्दी की दवाई देखिए सारा पैक हो चुका है बस मु आपको जोल्री पैक करना कैसा लगा यही सब देखते रहें और मेरे वीडियो को लाइक करते रहें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और नीचे कमेंट में लिखिए आपको क्या अच्छा लगा और आपकी क्या पैकिंग टिप्स हैं तो चलो फिर बाई अब आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए पसंद कीजिए बाबाई